नमस्कार दोस्तों स्वागता आप सभी का रियल एफल सी फेंटेसी लोस कवर के ओफिशियल यूट्यूब जेनल पर दोस्तों ड्रीम 11 के उपर हर एक सदस्य 59 रुपे लगा कर क्रोडो रुपे जीतना जाता है लेकिन जो टीम क्रोडो रुपे जीतती है उस टीम के अंदर 3 या 4 ऐसे खिलाडी होते हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते और वही 3 या 4 खिलाडी आपकी टीम में होते हैं जिनसे आपको बहुत उमीद होती है वो फ्लोप हो जाते हैं जिसकी वज़े से आप जीत नहीं पाते लेकिन अगर मैं यह कहूँ कि आपको 24 घंटे पहले पता चल जाएगा कि ये खिलाडी आज के मैच के अंदर फ्लोप रहेगा और ये खिलाडी आज के मैच के अंदर चलेगा तो कैसा रहेगा मेरी इस बात का आप विश्वास नहीं करेंगे और ये बात विश्वास करने वाली है भी नहीं क्योंकि खिलाडी को खुद को नहीं पता होता है कि आज मैं चलूँगा या फिर नहीं चलूँगा लेकिन अगर मैं आपको प्रूफ के साथ ये सब कुछ बताऊं कि आपको 24 गंटे पहले पता चल जाएगा और ये 100% काम करेगा प्रूफ के साथ तो आपको विश्वास होगा और इस ट्रिक के साथ ये ट्रिक लगबग पिछले 5 सालों से लगातार चली आ रही है और इस ट्रिक ने हजारों सदस्यों को Grand League जिताई है, Mega Grand League जिताई है क्रोडों रूपे के प्राइज इस ट्रिक ने जिताई हैं जिनके सबूत हमारे टेलिग्राम चैनल के उपर है पहले ये ट्रिक थोड़ी सी अलग हुआ करती थी लेकिन इस साल ये ट्रिक थोड़ी सी अलग है क्योंकि इसमें थोड़ी से बतला भी हुए है और आपको ये सब कुछ पता करने के लिए किसी थर्ड पार्टी एपलिकेशन के उपर जाने के जरूरत नहीं है, किसी ब्रावज तीन या चार ही मैक्सिमम ऐसे खिलाडी होते हैं जो आपको धोखा देते हैं जिनकी वज़े से आप नहीं जीत पाते हैं और वही चार या पांच खिलाडी आपको 24 गंटे पहले पता चल जाएगा कि ये आज के मैचों में खिलाडी फ्लोप रहेंगे और ये खिलाडी चलेंगे लेकिन ये ट्रिक जो है ये स्पैसल लीग मैचों के अंदर काम करेगी नहीं कि इंटरनेशनल मैचों के अंदर लीग जैसे IPL हो गया, बिग बेस लीग हो गया, पाकिस्तान सूपर लीग हो गया इनकी अंदर 100% ये काम करेगी और अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं और जिस तरीके से आपको समझाया जाए एक एक बात को समझ लेते हैं तो आप तुरंत यहां से खुद टीम बना कर जीत सकते हैं और अब तक जैसे मैंने आपको बताया, हजारों सदस्योंने मेगा ग्रेंड लिग जीती भी है जिनके सबूत हमारे टेलिग्राम चैनल के उपर है जिन्दगी बदल देनी वाली ये वीडियो है और इस वीडियो को बिलकुल भी स्किप करके मत देखना और इस वीडियो को मिस मत करना क्योंकि ऐसी वीडियो और ऐसे मोके आपको दोबारा नहीं मिलेंगे किर्केट के आंकडे देखकर अगर आप फेंटेसी के ओपर टीम बनाओगे तो पूरी जिंदगी निकल जाएगी आप नहीं जीत पाओगे क्योंकि किर्केट अन्रिश चिताओं का खेल और फेंटेसी आपकी स्किल का खेल है जितने भी बड़े-बड़े एक्सपर्ट बने बैठे हैं जो यूट्यूबर बैठे हैं वे आपको खिलाडियों के पिछले 10 सालों की रिकोर्ड बताते हैं पिछ रिपोर्ट बताते हैं ये सब कुछ माइने नहीं रखते क्योंकि जो खिलाडी जिस खिलाडी के बारे में आपको लगता है कि ये आज कप्तानी पारी खेलेगा उसको आपने देखा होगा कि वो फ्लोप भी हुआ है तो यहां पर किरिकेट के आंकडी बिलकुल भी माइने नहीं रखते आप जब भी मेगा कॉंटेष्ट की टीम बनाएं तो उस टीम के अंदर कम से कम 7 कौमन खिलाडी और 4 आपको ट्रॉम्प खिलाडी अपनी टीम के अंदर रखने होंगे अब बात करते हैं कि आपको कैसे पता सलेगा कि आज ये खिलाडी चलेगा या फिर ये खिलाडी फ्लोप रहेगा चलिए शुरूआत कर लेते हैं सबसे पहले जितने भी सदसे इस वीडियो को देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को लाइक कर दीजे क्योंकि इसी परकार से मैं टिप सेंट्रिक की वीडियो आपके लिए लेकर आता रहता हूँ ताकि आप खुद आतम निर्बर बने आपको किसी दूसरे लुटेरे का सहारा लेने की जरूरत ना पड़े इसी वज़े से बाकी की जितने भी ये लुटेरे हैं ये कभी हमारी वीडियो डिलेट करवा देते हैं कभी हमारा चैनल डिलेट करवा देते हैं तो हमें सिर्फ आपका सहारा है, पर तेक वो सदसे जो इस वीडियो को देख रहा है और जो खुद टीम बनाकर मेगा कॉंटेश्ट जीतना जाता है, तो आपका सबसे पहला काम है इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करने की मत कहना कि मैं मेगा कॉंटेश्ट जीत नहीं पाया, ठीके दोस्तों, तो उमीद करता हूँ कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, और इसके सबसे पहले तुमा आपको प्रूफ दिखाऊंगा, उसके बाद मैं फिर आपको बताऊंगा कि ये ट्रिक काम कैसे करे हैं, तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल के उपर जूड सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, उस लिंक के उपर कलिक करके ही आपको हमारे टेलिग्राम चैनल के उपर जूइन होना है, हमारे नाम से यानि फेंटेसी लोस कवर के नाम से बहुत सारे फ एक सक्रीन शोर दिखा कर आप से पैसे भी मांगते हैं तो हमारे नाम पर किसी को भी पैसा मत देना ओरीजनल चैनल के उपर अगर आपको जुड़ना है तो इसका एक ही रास्ता है और वो है कि जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसके उपर कलिक करके और आपको हमारे टेलिग्राम चैनल के उपर जोइन होना है सर्च करके जोइन होने की गलती मत करना और फिर कहता हूँ कि हमारे नाम पर किसी को पैसा मत देना आज तक जितने भी सदस्यों को मेगा ग्रेंट लिंक जिताई है सबको free tips देकर, free prediction देकर दीता ही है ना आज तक किसी से पैसा लिया है और ना कभी पैसा लेंगे आप किसी fake टेलिग्राम चैनल पर जुड़ जाते हैं फिर आप कहते हैं आप वीडियो में कह रहे थे कि हम पैसा नहीं लेंगे टेलिग्राम चैनल पर जुड़ने के बाद में आप कहते हो कि पैसा दो तो ओरिजनल चैनल के उपर जुड़िये जो लिंक वीडियो के description में दिया है उसके उपर क्लिक करके जुड़िये वो हमारा ओरिजनल चैनल है और वहाँ पर आपसे एक रूपिया भी नहीं लिया जाएगा आपको जिताने की जिम्मेदारी मेरी है लेकिन दो काम करने आपको पढ़ेंगे पहला इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है और दूसरा टेलिग्राम चैनल को अभी के अभी जोइन कर लीजिएगा लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल की सक्रीन के उपर लिए चलता हूँ वहाँ पर आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये ट्रिक जो है काम करती है और कुछ ऐसे बढ़वे भी हैं जो कमेंट करेंगी कि तुने कितने बार जीती है तो मैं उनको कहूँगा कि मेरी छोड़ी है जो मेरे साथ मेरे टेलिग्राम चैनल के उपर सदसे जुड़े हुए हैं वे भी जीत रहे हैं जिनके सबूत हमारे टेलिग्राम चैनल के उपर है तो आप ये मत सोचिएगा कि ये सबी यूट्यूब वाले एक जैसे होंगे रियल एपल सी वाला बहुत अलग है एक मत्र हमारा चैनल है जिनके सदसे मेगा कॉंटेश्ट जीतते हैं क्योंकि हम special fantasy की बात करते हैं इसी वज़े से जीतते हैं और आगे भी जीतते रहेंगे और अगर आपको ये लगता है कि ऐसे कोई नहीं जीत सकता तो आप इस वीडियो को देख किसलिए रहे हैं तो अभी जैसे आप देख रहे हैं कि मोबाइल की सक्रीन पर आ चुकी है, यहाँ पर मैं आपको समझाना चाऊँगा कि यह ट्रिक जो है वो कैसे काम करेगी, मैंने आपको बताया कि आपको किसी ब्राउजर के उपर जाने की जरूरत नहीं है, ना आपको यूट्यूब पर ज का 7.5 है, इस क्रेडिट का मतलब यह होता है कि जो जैसा खिलाडी, वैसा उसका क्रेडिट, यानि कि जो अच्छा खिलाडी होगा, उसके क्रेडिट ज्यादा होगी, जो थोड़ा सा नोर्मल खिलाडी होगा, उसके क्रेडिट थोड़ी से कम होगी, और जो बिल्कुल निच सोचेंगे कि credit का असल मतलब यही होता है कि जो जैसा खिलाडी होता है उसका वैसा ही credit होता है अब कोई खिलाडी अगर मान लीजिए कि जोस बटलर है अगर जोस बटलर लगातार खराब खेलता आ रहा है तो इसके credit जो है असल मतलब क्या होता है अभी जैसे जोस बटलर है credit के अंदर ही यह पूरी की पूरी ट्रिक जो है छोपी हुई है आप यहां से पता कर सकते हैं कि यह खिलाडी चलेगा या फिर यह खिलाडी नहीं चलेगा बात यह आती है कि dream million को कैसे पता चल जाता है कि यह खिलाडी चलेगा या फिर यह खिलाडी नहीं चलेगा वो भी आपको आगी video के अंदर बताऊंगा कि dream million को कैसे पता चलता है बहुत से ये जो यूट्यूबर जो हैं और बहुत से लोग भी यही कहेंगे कि इससे कुछ नहीं होता है ये तो खिलाडियों के पोजीशन के अनुसार उपर नीची होता रहता है लेकिन प्रूफ दिखाऊंगा फिर भी अगर किसी को विश्वास नहीं होता है तो इसका मैं आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा जिसने पिछले मैच के अंदर उपकप्तान की पारी खेली थी यहां पर आप देखेंगे कि नो क्रेडिट है मुंबई के खिलाफ जब मैच था राजस्थान का उस वक्त तक जोस बटलर के क्रेडिट नो थे उसके बाद में क्यों मैं आपको यहां पर बताता हूँ दूसरा खिलाडी है आपका रियान प्राग रियान प्राग का अगर मैं आपको यहां पर दिखाऊं तो आप यह देखिएगा कि साड़े साथ इसके क्रेडिट थे मुंबई के खिलाफ तो इसने 79 पॉइंट दिये और यह DT का मतलब होता ह इसके बाद में इसका सीधा एक क्रेडिट बढ़ा दिया क्योंकि यह लगातार अच्छा खेलता जा रहा था तो ड्रीम 11 ने इस खिलाडी का साड़े साथ से सीधा एक क्रेडिट बढ़ा दिया आठ क्रेडिट हो गया उस मैच के अंदर यह खिलाडी जो है फ्लोप हो गया और यह पहली बार फ्लोप हुआ है इस IPL के अंदर उसके बाद और मैं आपको प्रूप दिखा दूँ तो वो है गेंदबाजी के अंदर आप यहां पर गेंदबाजी के अंदर देखिएगा ट्रेंट बोल्ट आप देखिएगा बोल्ट का क्या सीन था दिल्ली के खिलाफ जो मैच था उस मैच के अंदर इस खिलाडी के नो क्रेडिट थे और इसने सिर्फ चार पॉंट दिये थे यहनिकी फ्लोप रहा था उसके बाद में इसका जैसे ही क्रेडिट आदा कम आया तो इसके साड़े आठ क्रेडिट हुए और इसने एक सो तीन पॉंट दिये आपको Dream 11 के उपर शो होता है, उसी वक्त ये खिलाडियों के क्रेडिट जो है, वो कम और ज़्यादा आपको दिखाई दे जाते हैं, कैसे दिखाई देते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और हर एक खिलाडी के क्रेडिट कम ज़्यादा नहीं होते हैं, कुछ गिने चुन इस खिलाडी को आप यहाँ पर देखिएगा, मोहित सर्मा की अगर मैं बात करूँ, तो हेदराबाद के खिलाब जो मैच था, उस मैच के अंदर इस खिलाडी के क्रेडिट थे, आठ और इस ने पोइंट दिये थे आपको 85, यानि यह भी Dream Team के अंदर था, तो उसके बाद प important होता है, उस से अगला जो मैच होता है, उस वो मैच इतना जादा important नहीं होता है, और यह trick जो है, यह 100% वहीं काम करती है, जिस मैच के अंदर credit कम या जादा होता है, और अब बहुत से लोगों को जैसे मेने आपको बताया, कुछ लोग ऐसे कहेंगे कि यह खिलाडी की situation के अनुसार कम या ज़ादा होते हैं तो इससे इसका खिलाडी का फ्लोप होना या चलना यह माइने नहीं रखता लेकिन मैं आपको एक प्रूफ और भी दिखाऊंगा जिन्हों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी वीडियो को ला चला आ रहा है तो उसका कम कर दिया अच्छा चला आ रहा है तो उसका ज्यादा कर दिया यानि कि जो खिलाडी ड्रीम टीम के अंदर चला आ रहा है उसका क्रेडिट बढ़ा दिया जो ड्रीम टीम के अंदर नहीं है उसका क्रेडिट कम कर दिया यही सोचते हैं और असल में म बढ़ाना चाहिए था और जैसे ही कम किया तो इस ने पोईट दी आपको जीरो ड्रीम टीम से यह बाहर अब बात ये आती है, अभी मैं आगे और भी प्रूफ दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको समझाना ये चाहता हूँ, कि अगर कोई खिलाडी मान लीजिए, फलोप चला आ रहा है, मान लीजिए, जैसे कोई खिलाडी की अगर मैं बात करूँ, जैसे संदीप सर्मा ह ये खिलाडी है, एक्जामपल के तोर पर हम इस खिलाडी को ले लेते हैं, ये खिलाडी है, ये तो खेल नहीं रहा है, लेकिन एक्जामपल के तोर पर आप इसे समझिएगा, अगर ये खिलाडी मान लीजिए, कि आज जो ये मैच था, यहाँ पर पीछे लिए चलता हूँ, यह match था, इस match के अंदर मान लीजे मुंबई के खिलाड़ी कोई wicket ना लेता और यह आपको point देता, मान लीजे 20 point देता है और dream team से यह खिलाड़ी बहार होता है, dream team के अंदर यह खिलाड़ी नहीं होता है और dream 11 जैसे इसके साड़े साथ credit है, जैसे ही इसका आदा credit कम करती है dream 11 तो उस match के अंदर यह खिलाड़ी 100% चलेगा, या फिर down करें, या फिर up करें, तो वो चलेगा उसी परकार से आप यहाँ पर देखीगा, butler कमा आपको यहाँ पर एक बार example दिखाना चाहूँगा यह देखिए, लगातार flop चला आ रहा था, flop चला आ रहा था, यहाँ पर देखिएगा, no credit थे, जैसे ही इसका आदा credit कम हुआ, तो इसने आपको उपकपतानी पारी खेल कर दे दी उसके बाद में फिर आप दूसरे खिलाड़ी का देखिए, रियान प्राग का आप देख लीजिए, रियान प्राग को आप यहाँ पर देख लीजिए, साड़े साथ credit थे, जैसे ही इसका credit अप हुआ, यानि कि जो खिलाड़ी लगातार अच्छा चला आ रहा था, उसका credit च कोई अच्छा खिलाड़ी होगा तो वो कप्तानी पारी भी खेल देगा, कोई मिटल खिलाड़ी होगा, तो वो आपको टोप 11 खिलाड़ी के अंदर देखने को मिलेगा, उसके बाद में ये तो जैसे एक ही मैच के प्रूफ मैंने आपको दिखाए हैं, एक मैच के और भी मा हुआ है या डाउन हुआ है कैसे पता चलेगा वो मैं आपको यहां पर प्रूफ भी दिखाऊंगा आप चिंता मत कीजिए इशान किसन है यह खिलाडी भी देख लीजिए आप राजस्थान के खिलाफ साड़े आठ क्रेडिट के अंदर था और इसने 24 पॉइंट यहां पर दि गेंदवाज और है जो शायद मुंबई का गेंदवाज है वो उसके मापको और क्रेडिट यहां पर दिखाऊंगा यह देखिए मुंबई का गेंदवाज है मादव इस खिलाडी को आप देखिए इस खिलाडी ने साथ क्रेडिट थे इसके राजस्थान के खिलाफ 99 पॉइ अब बात करते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि इस खिलाडी का क्रेडिट कम हुआ है या फिर ज्यादा हुआ है देखिए जैसे ही ड्रीम 11 आपकी यह जैसे मान लीजिए मैच लाइव है यह मैच लाइव हो गया जो मैच लाइव नहीं होते हैं वैस उनके उपर इस तरीके स मतलब उनकी ओपर हम klick नहीं कर पाते हैं। जो match live हो जता है, उसकी ओपर हम klick कर सकते हैं । ठीक है, तो अभी जैसे ही match live होता है। आप उसी वक्त पता कर सकते हैं कि आज कौन से khिलाडी के credit कम या ज़्यादा हुए हैं। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे पता चलेगा कि किस खिलाड़ी का credit कम हुआ है, किस खिलाड़ी का credit जादा हुआ है। जिन्मों ने चैनल को सब्सक्राइब ने किया है, वे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो comment में ये कहते हैं कि तुने कितनी बार जीती है तो मुह उन से अब क्या पूछी हूँ मैं छोड़ ये चलो आगे मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको पता चलेगा कि कौन से खिलाडी के credit कम हुए है या फिर कौन से खिलाडी के credit ज्यादा हुए है यह देखिए, Maxwell के माँ आपको दिखाता हूँ, यहां पर इसका no credit पिछला match है, यह राजस्थान रोयल के खिलाब, no credit है इस खिलाडी के, और यह जो match है, RCB और मुंबई का, तो इनका match है मुंबई के खिलाब, अगला match Maxwell का है, मुंबई के खिलाब, पिछला match था, राजस्था रोयल के खिलाब, तो पिछले match का data तो आपको यहां मिल जाएगा, यह credit मिल जाएगा, यह इसके point थे, अगले match का कहां से पता चलेगा, यह देखिए, यहां से पता चलेगा आपको, कि अगले match के अंदर इस खिलाडी के कितने credit है, अगले match के अंदर इस खिलाडी का credit आदा और पिछले match के अंदर no credit थे, यानि कि आता credit Maxwell का बढ़ाया गया है, पहला खिलाडी यह हो गया, दूसरा खिलाडी अगर मैं आपको और दिखाओ यहाँ पर, तो हार। पांडिया का मैं यहाँ पर आपको क्रेडिट दिखा दूँगा हार्दिक पांडिया यह देखिए नो क्रेडिट में देली के खिलाफ था 68 पॉइंट दिये थे 68 पॉइंट बहुत अच्छे पॉइंट होते हैं हना ड्रीम टीम के अंदर यह खिलाडी था यह देखिए अगर खिलाडियों की सिच्वेशन कोई अच्छा खेल रहे तो उसके बढ़ाने चाहिए थे कोई बुरा खेल रहे तो उसके गटाने चाहिए थे तो 68 पॉइंट हार्दिक पांडिया ने दी अच्छा खिला ड्रीम टीम के अंदर था लेकिन अगला जो मैच है आर सीबी के स्क्रीन के उपर अब कोन कहता है कि ये खिलाडियों की प्रफॉर्मस के अनुसार कम जादा होते रहते हैं एक दो यूट्यूबर भी हैं चपरी वो कहते हैं नहीं जी नहीं हमने ड्रीम 11 को मेल भी करके पूछा था ऐसा नहीं होता है जी ऐसा तो होता ही नहीं है ये तो ऐस साड़े नो क्रेडिट होते तो जमता कि हाँ ठीक है प्रफोर्मस के अनुसार कम ज़्यादा हो रहे हैं लेकिन आदा क्रेडिट कम किया गया है साड़े आठ किया है तो ये लोजिक है ये चीजें अब जो यूट्यूबर जो उचलते हैं ना नहीं जी नहीं आजकल तो हर एक यूट्यूबर कोपी कर रहा है रियल एफल से हमारी कोपी कर रहा हर एक जी इसका क्रेडिट कम हो गया तो ये फ्लोप होगा इसका ज़्यादा हो गया तो ये ऐसा होगा हना किसीने बाल बढ़ा रखी है किसने चस्मा लगा रखा है पर copy सब को करनी है पर credit किसी को नहीं देना है यह होती है hidden tips कहा लिजिए hidden trick कहा लिजिए इन चीजों को पकड़ना पड़ता है यह fantasy का खेल है fantasy के game में इन चीजों को पकड़ना पड़ता है tips and trick सिरफ fantasy लोस कवरी यानि हमारी ही काम क्यों करती है क्योंकि हम इन चीजों के उपर बड़ा research करते हैं तब जाकर यह पकड़ में आती है उसके बाद लोग copy करने वाले बहुत मिल सेंगे तो यह दो खिलाडी मैंने आपको बता दी अब एक खिलाडी और भी बता दीता हूँ वो आपका यहाँ पर all-rounder के अंदर ही होगा C green का देख लेती है यह खिलाडी पिछले मैच के अंदर flop था आठ इसके credit थे और अब इसका आदा credit कम हो गया है तो इसका मतलब कि यह इस match के अंदर चलेगा यानि कि जो first rank के उपर team आईगी उस team के अंदर C green आपको देखने को मिलेगा हार्दिक पांडिया मैक्सवेल उनके चाहे कम हुए है चाहे ज्यादा हुए है credit उनका कम या ज्यादा हुए है ना तो इसका मतलब वे flop होंगे जो खिलाडी पिछले मैच के अंदर नहीं चला उस खिलाडी का credit कम या ज्यादा हुए है तो इसका मतलब वो चलेगा ये funda होता है credit का कुछ खिलाडी ऐसे भी होते हैं जिनका credit कम या ज्यादा भी होता है लेकिन वे उस credit के अनुसार नहीं चलते हैं ये क्यू होता है वो भी मैपको आगे खिलाडी ने खिला IPL का 83 पॉइंट दिये और इसका selection जो है सिर्फ 8% लोगों ने अपनी टीम के अंदर इस खिलाडी को लिया था और इसके credit जो थे वो साथ थे लेकिन अगले जो मैच है RCB के खिलाफ उस मैच के अंदर इसका credit आदा बढ़ा दिया गया है इसका मतलब यह खिलाडी अगले मैच में flop रहेगा RCB के खिलाफ उसके बाद में और भी अगर मैं दिखाऊं तो ऐसे तो इनका कोई अंती नहीं है जितने मर्जी प्रूफ ले लीजी आप और उसके बाद यहाँ पर सिराज का देखिए सिराज ड्रीम टीम के अंदर था 8.5 इसके credit थे राजसना रोयल के खिलाफ लेकिन ड्रीम टीम के अंदर था फिर भी इसका आदा credit डाउन कर दिया गया है ड्रीम 11 की तरफ से तो इसका मतलब कि अगले match के अंदर मुबई के खिलाफ यह खिलाडी फ्लोप रहेगा सिराज इस तरीके से आप पता कर सकते हैं अब important बात यह है कि ड्रीम 11 को कैसे पता चल जाता है क्योंकि खिलाडी को खुद को नहीं पता होता है यह हर एक सदस्य इन चीजों को नहीं पकड़ता है अभी जैसे मैंने वीडियो बना दी तो आप तो इस चीज के उपर इस तरीके से टीम बनाएंगे यह बनाएंगे बाकी के जो यह फरजी एक्सपर्ट हैं यह इस चीज को पेस करेंगे कि यह मैंने खोज की है देखी आपके लिए और यह इस तरीके से काम करेगी तो यह बातें लोगों तक पहुंच जाएगी और पांच साल से लगातार यह ट्रिक काम करती आ रही है बात यह कि ड्रीम इलेवन को कैसे पता चलता है मैंने बता है ड्रीम इलेवन को भी पता नहीं चलता है क्योंकि खिलाडी को खुद को नहीं बता होता है कि मैं आज चलूँगा या फिर मैं आज फ्लोप रहूंगा खिलाडी को खुद को नहीं बता होता है यह ड्रीम इलेवन की परडिक्सन होती है Dream 11 खुद आपको prediction करके देता है कि अगले match के अंदर कौन सा खिलाडी चलेगा कौन सा खिलाडी flop रहेगा ऐसा नहीं है कि Dream 11 को पहले से पता जल जाता है कि भे सिराज अगले match के अंदर flop होगा इसके जल्दी से credit down कर दीजी यह अगले match के अंदर flop होगा ऐसा नहीं है यह Dream 11 की prediction होती है कि खिलाडी इस situation के अंदर इस तरीके से खेलता आ रहा है तो वो इस match के अंदर इस pitch के उपर क्या कर सकता है तो जैसे सिराज है, flop रह सकता है या फिर सीजी ग्रीन है इस pitch के उपर इतने matchों के बाद large में ही जलेगा तो उसके credit कम यह जादा कर दिये और वो चल जाता है तो यह Dream 11 की prediction होती है ना कि यह कोई fixing होती है fixing बगरा को कोई चकरनी होता यह Dream 11 की prediction होती है जो खुद आपको Dream 11 करके देती है अब यह बातें जो है सिर्फ 2-3% लोग ही इस बात को पकड़ेंगे सिर्फ 2-3 क्योंकि आदे से ज्यादा लोग तो इसको किस्मत का खेल समझते है ना कि यह तो किस्मत का खेल है तो 2-3% लोग ऐसे होंगे जो इस चीज को पकड़ेंगे और वे 2-3% लोग अपनी टीम पनाएंगे कुछ तो ऐसे होंगे 2-3% में से 1% तो ऐसे होंगे जो एक मैच के अंदर ट्राई करेंगे छोड़ो यार नहीं हो रहा है ऐसा नहीं होता कभी भी क्योंकि उनको विश्वास नहीं होता है जब तक विश्वास होता है तब तक वहाँ पर कॉम्पिटीशन बढ़ जाता है तो पीछे बचे एक या दो परसेंट लोग जो लगबग 5-10 या 15 मैचों के अंदर इसी परकार से टीम बनेंगे वे 101% जीतेंगे ये मैं लिख कर दे रहा हूं 100% जीतेंगे क्योंकि कोई भी टिप्स हो ट्रिक हो उसके पीछे अगर हम पड़े रहेंगे उसके जैसे चलते रहेंगे तब ही वो काम करती है अगर एक मैच के अंदर मान लो काम नहीं की अगले मैच के अंदर ट्राई नहीं किया और हो सकता है जिस मैच के अंदर ट्राई नहीं किया उस मैच के अंदर वो काम की हो तो वहाँ पर आपका नुक्सान हो जाता है तो इसलिए आप ट्राई जरूर कीजिएगा क्रीब 10 से 15 मैचों के अंदर ट्राई कीजिए आप आपको 100% आपके टीम पहली से लेकर 5 वी रैंक के उपर मेगा कॉंटेस्ट के अंदर जरूर आएगी 100% आएगी और गरंटीगे साथ आएगी ये टिप सेंट ट्रीक आपको हर कुई नहीं देगा और बाकि लोग गुमरा करने वाले बहुत होते हैं इस बल्लेवाज को ले लिया तो इस गेदबाज को मतलो इस गेदबाज को ले लिया तो इस आलराउंड को मतलो क्यों ना लो ग्यारा खिलाडी तो लेने पड़ेंगे टीम में तो फिर किसको ले आपने देखा होगा कि कई बार कहते हैं जी बैटिंग पीच है तो वहाँ पर बल्ले बाजों को मुझा दीजिए कुछ मैच ऐसे भी हुए है आदे मैच जहां पर बैटिंग पीच है गेंद अंक इनकारी आपको वहाँ पर खैल गर दी है इसलिए कहता हूँ किर्केट के आखनों से आप फेंटेसी आउपने अपर नहीं जीत सकते जितना मर्जी जोर लगा लीजिए अपको जूर्त आपको जितना है तो आपको जरूर की जानकारी होनी चाहिए फेंटेसी की टिप् से इतना वो होता है ये होती है छोटी छोटी जीजे अब कैप्टन वाइस कैप्टन का सेलेक्शन कैसे करना है वो मैं आपको अगली वीडियो के अंदर बताऊंगा अगर आप इस वीडियो के उपर लाइक दिल खोल कर ठोकेंगे सबस्क्राइब करेंगे तो अगली वीडियो के अंदर फिर मापको कैप्टन वाइस कैप्टन की ट्रिक भी इसी परकार की ट्रिक दूगा अगली वीडियो में तो ये थी छोटी सी जानकारे उमीद करता हूँ क्या आपको पसंद आई होगी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बहुत बहुत शुक्री आप सभी का थेंक्यू बेरी मच्च